So hi guys, welcome back to my YouTube channel Tec and trick studio. तो फ्रेंड्स, आज का इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग जो है किसी भी कनेक्टेड वाईफाई का password kaise pata kar सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है फ्रेंड्स। वीडियो को जो है बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा ताकि मैं आप लोगों को जो है अच्छा तरीका से समझा पाऊँ। फ्रेंड्स एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरा वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और साथ में जो है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जो है ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरा जो लेटेस्ट अपडेट होता है वो सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। उसके लिए जो है मोबाइल स्क्रीन पे जाके आपको जो है प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं ताकि आप लोगों को जो है अच्छा तरीका से समझ में आए। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स मोबाइल स्क्रीन पे आ गए हैं। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आप लोगों को जो है उस वाईफाई से कनेक्ट हो जाना है जो वाईफाई का password आप लोग जानना चाहते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे जो है मैं दिखा देता हूँ स्टेप बाय स्टेप करके। आप लोगों को जो है सबसे पहले अपना वाईफाई खोलना है। वाईफाई खोलने के बाद जो है फ्रेंड्स आपको कनेक्ट कर लेना है जिस वाईफाई से आप मतलब जिस वाईफाई का password आप जानना चाहते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कर्ण wifi F B R T N जो है यहाँ पे कनेक्ट हो गया है, कनेक्टेड नो इंटरनेट। तो ये जो है कनेक्ट हो गया है। उसके बाद जो है फ्रेंड्स कनेक्ट होने के बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पे जो है आपको टैप करना है। फिर से टैप करने के बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं क्यू आर कोड आ गया है। तो इसका जो है स्क्रीनशॉट ले लेना है आपको। स्क्रीनशॉट लेने के बाद जो है फ्रेंड्स आपको जो है प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा जिसका नाम है क्यू आर कोड स्कैनर। और आपका मोबाइल में जो है ऑलरेडी भी दिया जाता है। तो मेरा मोबाइल में जो है ऑलरेडी दिया गया है क्यू आर कोड स्कैनर। तो यहाँ पे जो है मैं इसी को यूज कर लेता हूँ। आप लोग जो है अगर आप लोग के पास नहीं है क्यू आर कोड स्कैनर तो आप लोग जो है प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो Q R code scanner open करने के बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पे जो है यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पे आपको वो स्क्रीनशॉट ले लेना है जिसको जो है आप अभी स्क्रीनशॉट किए हैं। तो यहाँ पे जो है स्क्रीनशॉट को ले लेना है। लेने के बाद जो है फ्रेंड्स स्क्रीनशॉट डालिएगा तो यहाँ पे जो है मतलब कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा। तो उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं S S I S S I D Karn wifi F B R T N password जो है यहाँ पे देख सकते हैं। इस पर डबल टैप मतलब सिंगल टैप कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं password जो है Tec and trick studio. तो फ्रेंड्स ये जो है मेरा ही वाईफाई है और मतलब मैं अपना चैनल के नाम से जो है ये वाईफाई का password रखा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं friends Tec and trick studio में जो है यहाँ पे फॉरगेट करके जो है आप लोगों को फिर से कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो है फॉरगेट कर देते हैं। फॉरगेट करने के बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पे जो है password password डाल फॉरगेट कर देते हैं यहाँ से यस। उसके बाद जो है यहाँ पे password डाल देते हैं T E C A N D T R I C K S T U D I O. और उसके बाद जो है यहाँ पे कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑब्टेनिंग I P address, मतलब अब जो है ये कनेक्ट हो जाएगा। तो ऑब्टेनिंग I P address देखिए फ्रेंड्स कनेक्ट हो गया वाईफाई। तो ऐसे करके जो है आप किसी भी कनेक्टेड वाईफाई का password को जो है पता कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जो है ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि मुझे वीडियो बनाने के लिए अच्छा लगे फ्रेंड्स। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you.